हाय दोस्तों, हम पिछले वीडियोस में कुछ प्रश्नों की सीरीज लेकर चल रहे थे जो प्रश्न संख्या अट्ठासी तक हो गया था, ठीक है। तो हम उसी को अब कंटिन्यू करेंगे। इससे पहले जो है आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो है आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे चैनल का कि हमने कोई नया वीडियो अपलोड किया है। वीडियो को लाइक करें और उसको शेयर करें, शेयर करके हर इंसान तक पहुंचाएँ जो टेट, CTET या NET का एग्ज़ाम देने जा रहा है, ताकि वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल का नाम है एग्ज़ाम गुरु, तो please subscribe channel, like, share. तो अगला प्रश्न है, कक्षा सात का शिक्षार्थी गणित में त्रुटियाँ करता है, एक शिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे? ऐसे ही हाइपोथेटिकल क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। शिक्षार्थी से कहेंगे कि वह विकल्पात्मक जो है पद्धति का प्रयोग करे अथवा स्वयं त्रुटि का पता लगाने के लिए प्रश्न को दोबारा हल करे, ठीक है। अगर कोई बच्चा जो है गलती करा तो हम वही काम करते हैं ना, फिर से सवाल को लगाते हैं ताकि जो हमें पता चले कि क्या त्रुटि हुई। तो अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या नब्बे, व्याख्या, अनुमान और नियंत्रण प्राकलन यानी कि explanation, predict and control phenomena किसके लक्ष्य होते हैं? तो ये वैज्ञानिक पद्धति के लक्ष्य होते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत क्या हैं? संस्कृति और भाषा विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। कौन? सामाजिक संस्कृति सिद्धांत जो है, संस्कृति जो है और भाषा विकास में जो है महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। किसके अनुसार? वाइगोत्स्की के अनुसार। अगला प्रश्न है, रेनजुली किस सिद्धांत के लिए जाने जाते हैं? तो रेनजुली जो हैं वो एक थिंकर हैं, तो ये अपने प्रतिभाशाली की अपनी जो है त्रिवृत्ति परिभाषा के लिए जाने जाते हैं। तो रेंजुली जो है वो त्रिवृत्ति जो परिभाषा इनकी जो है प्रतिभाशाली की उसके लिए जाने जाते हैं। अगला प्रश्न है, वैयक्तिक अंतर का ज्ञान शिक्षकों की मदद किसमें करता है? उत्तर होगा इसका सभी शिक्षार्थियों की व्यक्तिगत आवश्यकताओं का आकलन करने और उसके अनुरूप उन्हें पढ़ाने में। अगला प्रश्न है, सीखने के लिए आकलन किसको बढ़ावा देता है? तो सीखने के लिए आकलन जो है वो अभिप्रेरणा को बढ़ावा देता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, बैनडूरा के सामाजिक अवलोकन पर आधारित अधिगम सिद्धांत में कौन सी प्रक्रिया होती है? तो बैनडूरा के अनुसार जो है सामाजिक अवलोकन की जो अधिगम सिद्धांत है तो उसमें जो है प्रतिधारणा यानी रिटेंशन होती है, ठीक है।
अगला प्रश्न है, अधिगम निर्योग्यता वाले बच्चों की प्रगति का निरीक्षण करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति सबसे उपयुक्त है? तो आपको कई सारे ऑप्शन दिए होंगे, तो जो परफेक्ट ऑप्शन है वो है संरचित व्यवहार परक अवलोकन, यानी कि स्ट्रक्चर्ड बिहेवियरल ऑब्जर्वेशन। अगला प्रश्न है, प्रतिभाशाली शिक्षार्थियों के लिए शिक्षक का क्या कार्य होना चाहिए? तो प्रतिभाशाली शिक्षार्थियों के लिए शिक्षक का कार्य जिस युक्ति से शिक्षार्थी में बदलाव की संभावना दिखे उसी युक्ति से जो है शिक्षक को अनुकूलन करना चाहिए। मतलब बच्चा जैसे समझ रहा है उसको उसी तरीके से समझाएँ। अगला प्रश्न है, अधिगम निर्योग्यता वाले शिक्षार्थियों एक पूर्ण और उत्पादक जीवन जीने के अवसरों को बढ़ावा देने का सबसे सही तरीका क्या है? तो उत्तर होगा जो है विविध कौशल और युक्तियों का शिक्षण करना जिससे सभी संदर्भों में लागू किया जा सके। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा उपागम अशांतकारी व्यवहार संबंधी विकार वाले बच्चों के साथ व्यवहार करने के लिए बच्चों को उसके आसपास के लोगों और सामाजिक संस्थाओं के साथ साथ अंतःक्रिया करने का सुझाव देता है? तो वो जो है वो पर्यावरणीय उपागम यानी इकोलॉजिकल अप्रोच है। अगला प्रश्न है, संवेगात्मक बुद्धि बहुबुद्धि सिद्धांत के किस क्षेत्र के साथ संबंधित हो सकती है? तो अंतरावैयक्तिक और अंतःवैयक्तिक बुद्धि के सिद्धांत से, ठीक है। मनोसामाजिक सिद्धांत किस पर बल देता है? तो मनोसामाजिक सिद्धांत जो है लिंग, लिंगीय व प्रसुप्ति स्तर पर बल देता है। शिक्षण का विकासात्मक परिप्रेक्ष्य शिक्षिक शिक्षकों से क्या मांग करता है? तो शिक्षण का विकासात्मक परिप्रेक्ष्य जो होता है वो विकासात्मक कारकों के ज्ञान के अनुसार अनुदेशन युक्तियों का अनुकूलन करने की मांग करता है। अगला प्रश्न है, सामाजिक अधिगम का सिद्धांत किस घटक पर बल देता है? तो सामाजिक अधिगम का सिद्धांत जो है वो पोषण पे बल देता है। विद्यालय आधारित आकलन क्यों उपयोगी है? तो विद्यालय आधारित आकलन जो है वो रचनात्मक प्रतिपुष्टि उपलब्ध कराते हुए सीखने में संवर्धन करता है। अगला प्रश्न है, अभिप्रेरणा यानी मोटिवेशन के संदर्भ में सही क्रम बताइए। तो मोटिवेशन का जो क्रम है वो पहले हमें क्या होती है, किसी चीज़ की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। तो आवश्यकता पड़ेगी तो जो है प्रेरणा मिलेगी कि हाँ ऐसा करेंगे तो ये चीज़ हमें प्राप्त होगी। हमारे अंदर उसके बाद उत्तेजना यानी स्टिमुलस उत्पन्न होगा कि हम ऐसे उस चीज़ को प्राप्त करें, ठीक है।
उसके बाद क्या करेंगे हम, लक्ष्य उन्मुखी व्यवहार करेंगे, मतलब अपने टारगेट को अचीव करने का प्रयास करेंगे, हम उसको पाने की कोशिश करेंगे जो हमारी आवश्यकता है। उसके बाद हम उपलब्धि प्राप्त कर लेंगे, यानी कि उस चीज़ को हम प्राप्त कर लेंगे अपने टारगेट को। उसके बाद क्या होगा, उत्तेजना में कमी, यानी कि फिर हमारा जो है एक्साइटमेंट कम हो जाएगा क्योंकि हमारा एम पूरा हो चुका है। अगला प्रश्न है, संवेग के मनोविज्ञान में किस तथ्य पर सबसे कम ध्यान दिया गया है? तो संवेग का जो मनोविज्ञान है उसमें इस बात पे बल दिया गया है कि संवेग जो है न केवल वैयक्तिक शिक्षार्थियों में बल्कि पूरी कक्षा में उत्पन्न होता है। ठीक है, अगला प्रश्न जो है, राजेश गणित की समस्या को हल करने के लिए पूरी तरह से संघर्ष कर रहा है, उसका आंतरिक बल जो है उसे उस समस्या को पूरी तरह से हल करने के लिए विवश करता है। यह किस रूप में जाना जाता है? तो ये इसको कहते हैं मोटिव, यानी कि प्रेरक। हमें एक मोटिव मिल रहा है कि हमें ये काम कर लेना है, ठीक है, तो ये एक प्रेरक है। अगला प्रश्न है, छिपी हुई वस्तुएँ ढूंढ निकालना इस बात का संकेत है कि शिशु निम्नलिखित में से किस संज्ञानात्मक कार्य में दक्षता प्राप्त करने लगा है। तो चार ऑप्शन दिए होंगे ऐसे आपको, तो उसमें एक ऑप्शन पहला है जो समस्या समाधान यानी कि प्रॉब्लम सॉल्विंग। तो अगर कोई बच्चा जो है छिपी हुई वस्तुओं को ढूंढ निकाल निकालता है, ठीक है, यानी कि उसके अंदर जो है समस्यात्मक समाधान या प्रॉब्लम सॉल्विंग नहीं, ये कोई प्रॉब्लम सॉल्विंग तो है नहीं क्योंकि कोई वस्तु छिपी है तो उसको ढूंढ ही तो रहा है वो। प्रयोग करना, तो ये प्रयोग भी नहीं है कि वस्तु को ढूंढ निकाल रहा है, क्योंकि वो छोटा बच्चा है ना, शिशु की बात कर रहे हैं हम, बड़े बच्चों की बात नहीं कर रहे हैं। साभिप्राय व्यवहार यानी कि इंटेंशनल बिहेवियर, तो ये ये भी नहीं है, कोई इंटेंशन यहाँ पे नहीं है, ठीक है। अगला जो ऑप्शन है वस्तु स्थायित्व यानी कि ऑब्जेक्ट परफॉर्मेंस, तो हाँ ये सही है क्योंकि वो अपने ऑब्जेक्ट को प्राप्त कर रहा है कि जो उसको जो है कोई वस्तु ढूंढनी है, ये उसका उद्देश्य है उसको ढूंढना, तो वो ऑब्जेक्ट परफॉर्मेंस जो है वो सही ऑप्शन होगा। अगला प्रश्न है, प्रगतिशील शिक्षा निम्नलिखित में से किस कथन से संबंधित है? ठीक है, तो ये प्रगतिशील शिक्षा जो होती है वो ज्ञान प्रत्यक्ष अनुभव और सहयोग से उत्पन्न होता है। अगला प्रश्न है, बुद्धि की स्पीयरमैन की परिभाषा में जी कारक, जी फैक्टर में जी क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आ चुका है, सारे क्वेश्चन एग्जाम में आ चुके हैं जो मैंने अभी सारे पढ़े। तो जी का मतलब जो होता है वो सामान्य बुद्धि यानी जनरल इंटेलिजेंस होता है, ठीक है। बहुबुद्धि के सिद्धांत के संदर्भ में एयरफोर्स पायलट बनने के लिए कौन सी बुद्धि चाहिए? ठीक है, तो हमें एयरफोर्स पायलट बनना है तो हमें गतिक बुद्धि चाहिए, ठीक है।
अगला प्रश्न है, आप एक शिक्षक शिक्षिका के रूप में रैगिंग और धमकाने के सख्त विरोधी हैं, ठीक है, तथा इस कार्य इस संदर्भ में विद्यालय में पोस्टर लगवाते हैं तथा समिति बनवाते हैं। आपसे जुड़ने वाले किशोर जो इस विचार के दृढ़ विश्वासी हैं, निम्नलिखित में से किस स्तर पे होंगे? मतलब आप जो है टीचर हैं, आपके यहाँ जो है रैगिंग वैगिंग चलती है तो आप उसमें जो है उसके खिलाफ हैं, फिर आप एक समिति बनाते हैं, कुछ लड़के जो है इसमें आपका साथ दे रहे हैं, ठीक है, तो यही आप प्रश्न का आशय है। तो जो बच्चे हैं जो इस चीज़ का विरोध कर रहे हैं वो किस श्रेणी में आएँगे, ठीक है, किस लेवल पे होंगे? तो उत्तर पारंपरिक स्तर यानी कि पोस्ट कन्वेंशनल लेवल, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि ये पारंपरिक थोड़ी है कि जो है कि मतलब हम विरोध ही करेंगे। फिर उसके बाद क्या है, नहीं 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 सॉरी, उत्तर पारंपरिक यानी कि पोस्ट कन्वेंशनल, हाँ ये बाद में परंपरा बनी है, सॉरी, तो ये परंपरा जो है ये बाद में बनी है कि रैगिंग का विरोध, रैगिंग जो है वो नहीं होनी चाहिए कॉलेजों में, ठीक है, ये एक सामाजिक बुराई है, तो ये उत्तर पारंपरिक स्तर है, ठीक है, ये ये ऑप्शन सही है। दूसरा ऑप्शन जो है सामाजिक व्यवस्था बनाए रखने वाला स्तर यानी कि सोशल ऑर्डर मेंटेनिंग लेवल, तो समाज का स्तर बनाए बनाने वाला लेवल तो रैगिंग है नहीं कुछ ऐसा, ठीक है। अगला ऑप्शन है जो पारस्परिक स्तर यानी कि द कन्वेंशनल लेवल, तो कोई पारंपरिक परंपरा थोड़ी जो है कॉलेज में जो है रैगिंग होगी या नहीं होगी, ये तो ऐसे ही कुछ जनरेट कर दिया था बच्चों ने एक हाइपोथेसिस, सीनियर जूनियर के बीच रैगिंग होगी, ठीक है। अगला ऑप्शन है पूर्व पारंपरिक यानी कि कोई पुरानी परंपरा नहीं है ये, तो ये भी गलत होगा। तो केवल पहला ऑप्शन सही होगा, उत्तर पारंपरिक यानी कि बाद में एक जो है उनके अंदर एक धारणा जनरेट हुई कि जो है कि नहीं रैगिंग जो है वो सामाजिक बुराई है, ये कॉलेजों में नहीं होनी चाहिए। अगला प्रश्न है, यह तथ्य कि बच्चों को सांस्कृतिक रूप से प्रासंगिक ज्ञान की आवश्यकता होती है किस विचारक के से संबंधित है? तो यह है लय वाइगोत्स्की, इनका विचार है कि बच्चों को सांस्कृतिक रूप से प्रासंगिक ज्ञान की आवश्यकता होती है, ठीक है। अगला प्रश्न है, शिक्षार्थियों को सबसे कम प्रतिबंधित विद्यालय वातावरण में रखने के माध्यम से क्या लाभ है? तो यह माध्यम जो है यानी कि सबसे कम प्रतिबंधित विद्यालय वातावरण जो है, यहाँ अगर बच्चे रहेंगे तो यह माध्यम दूसरे बच्चों को संवेदनशील बनाता है कि वे अलाभान्वित बच्चों को दबाएँ नहीं और उन्हें नीचा ना दिखाएँ।
अगला प्रश्न है, कक्षा में शिक्षार्थियों से कहा गया कि वे अपने समाज के लिए क्या कर सकते हैं। इसे दर्शाने के लिए एक नोटबुक में अपने कार्य की विविध शिल्पकृतियों को समायोजित करें। यह किस प्रकार की गतिविधि है, ठीक है। कभी-कभी हम क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते एग्जाम में कंफ्यूज होते हैं कि ये पूछेगा क्या, तो पहले ये मत सोचिए क्या पूछने वाला है, पहले आप पूरे प्रश्न को जो है ध्यान से पढ़िए, दिमाग में सेट कीजिए, उसके बाद जो है ऑप्शंस देखिए। तो ऑप्शंस क्या है, समस्या समाधान आकलन, ठीक है, ये तो गलत है। पोर्टफोलियो आकलन ये सही है। निबंधात्मक आकलन ये भी गलत है, क्योंकि हम कोई ऐसा निबंध वाला काम थोड़ी करने जा रहे हैं। घटना वृत्त अभिलेख, ठीक है, तो ऐसा भी नहीं है कि कोई घटना, हमने हमने बस किस चीज़ की बात की कि वे अपने समाज के लिए क्या कर सकते हैं, इसे दर्शाने के लिए बस अपने नोटबुक में कार्य की विविध शिल्पकृतियों को संयोजित करें, ठीक है। तो हमने ना तो निबंध लिखने के लिए कहा, ना ही कोई प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशन दिया, यानी कोई समस्या समाधान, ठीक है। तो ये केवल जो है दूसरा ऑप्शन जो है वो सही होगा, पोर्टफोलियो आकलन, हम क्योंकि एनालिसिस कर रहे हैं, ठीक है। एनालिसिस क्या कर रहे हैं कि समाज के लिए हम क्या कर सकते हैं, ये बच्चों से लिखने के लिए कहा गया, ठीक है। अगला प्रश्न है, एकाग्रता समय के साथ मेल बैठाने के लिए एक दत्त कार्य को पूरा करने के लिए आवंटित समय को घटाना और चरणबद्ध तरीके से इस एकाग्रता समय को बढ़ाना निम्नलिखित में से किस प्रकार के विकार से निपटने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त, ठीक है। तो ये चार ऑप्शन हैं, संवेदीकरण विकार, एकाग्रता ह्रास अतिक्रियाशील विकार, अशांतिकरण व्यवहार और डिस्फेसिया, ठीक है। तो इसका उत्तर होगा दूसरा, एकाग्रता जो है वो ह्रास अधिक क्रियाशील विकार है, ठीक है। शिक्षार्थी तब तक नहीं सीख सकते हैं जब तक वे सीखने के लिए तैयार ना हों, ठीक है दोस्तों, ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि TET, CTET, NET के एग्ज़ाम देने वाले शिक्षार्थियों तक जो दूर दराज गाँव में हैं उन तक ये वीडियो पहुंच सके, ठीक है। ओके, धन्यवाद।